नमस्कार दोस्तों, मोहित आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज धमाकेदार वीडियो में, जो हमेशा की तरह आपके लिए लाता रहता हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपका जो टाइम देखने का एक्सपीरियंस होता है Windows में, आप उसको कैसे चेंज कर सकते हैं, जो औरों के में नहीं होगा लेकिन आपके में ज़रूर है। मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो लैपटॉप पर चलते हैं। देखिए आप लोगों का ये नॉर्मल ऐसा लैपटॉप है होता है वही है। अब यहाँ पर देखिए मेरे में यहाँ पर क्या आ रहा है, आपके में आपका जो भी ओवर्स आ रहे हैं, मिनट्स आ रहे हैं और साथ ही साथ सेकंड्स भी आ रहे हैं जो लाइव चल रहे हैं, ठीक है, और ए एम पी एम भी आ रहे हैं। और जहाँ तक मुझे पता है आपके में अगर शाम को बैठे हैं तो उन्नीस बज रहे होंगे, सात बजे, आठ बजे बीस बज जाते हैं, ना तो ए एम आता है, ना पी एम आता है, ना सेकंड आता है। तो ये जो एक्सपीरियंस है मैं आपको चेंज करने वाला हूँ। तो इसी बात पे एक बड़ा सा लाइक ज़रूर कर देना प्लीज़ वीडियो। और हाँ, आपको ये कमेंट्स में बताना मुझे वीडियो जो आजकल मैं डाल रहा हूँ वो आपको कैसी लग रही है। आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ। जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मैं आपके लिए ज़बरदस्त वीडियोज़ लाता रहता हूँ Windows के बारे में, आईफोन के बारे में, साथ ही साथ एंड्रॉयड के बारे में, ठीक है। अब कैसे शुरू करते हैं, मैंने ये जो किया है वो कैसे किया है। अब जो सबसे पहले आपको बताता हूँ, आपका जो ए एम पी एम वाला फंक्शन होता है उसको इनेबल कैसे करते हैं। आप जो है जो आपका टाइम हो जैसा भी हो उस पर राइट क्लिक करना है यहाँ पर, ठीक है। राइट क्लिक करने के बाद इसमें आपका एडजस्ट टाइम डेट जो भी है उस पर क्लिक कर देना है आपको। Then आपको यहाँ पर ऊपर साइड में देखोगे राइट साइड में आपको date time and region formatting देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आप आ जाओगे, उसके बाद आपको कोई चीज़ नहीं छेड़नी, एक और आप देखने को मिल जाएगा additional date time and regional settings. फिर आपको उस पर क्लिक करना है, आपको रीजन में आ जाना है, या आप डायरेक्टली कंट्रोल पैनल से क्लॉक एंड रीजन में आ सकते हैं, यहीं आना है, सीधी बात है। उसके बाद रीजन में जाने के बाद change time date and number formats पर आपको जाना है, ठीक है। Then अब आपको क्या करना है, जो शॉर्ट टाइम है यहाँ पर आपको एच एम एम दिखाई देगा या H M T T T S ऐसा कुछ दिखाई देगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको H M T T T कर देना है शॉर्ट टाइम में, ठीक है। Then आपको अप्लाई कर देना है। ये आपको मैं इसीलिए बता रहा हूँ, आपके में ये अप्लाई नहीं हुआ इस चक्कर में, तो आप एच एम एम जो है टी टी कर देना है यहाँ पर। जैसे ही आप टी टी करेंगे तो अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपका पी एम आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आपका जो लॉन्ग टाइम है H M M M T T, आपको पूरा ये सबको क्लियर कर देना टी टी वाला, ठीक है। जो मैंने आपको बताया वो जरूर कर देना। अप्लाई कर देंगे, ओके कर देंगे। तो अगर आपका ए एम पी एम नहीं होगा तो यहाँ से आपका ए एम पी एम ये आ जाएगा, ठीक है। Then अब आपको क्या करना है, अब आपको ये करना है, जो सेकंड वाला सिस्टम है इसको कैसे इनेबल करते हैं। बहुत ही छोटी सी है, बस थोड़ा सा टिपिकल आपको कंट्रोल बाय कंट्रोल जो मैं बता रहा हूँ वही कर देना है आपको। आपको क्या करना है, आपको वैसे और भी सारे तरीके हैं, मैंने इसमें ट्राई किए थे कंट्रोल पैनल से जाके, वो कोई काम नहीं कर रहा है। इसके लिए मुझे रजिस्ट्री एडिटर में जाने का पड़ा। कैसे जाते हैं वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। रन टाइप कर देना, आप रन ऐप खोल ही लेते होगे। जैसे Windows रन टाइप करोगे तो यहाँ पे इस टाइप का डायलॉग आ जाएगा, आपको रजिस्ट्री एडिटर खोल लेना है। तो आपको R E G E D I T registry edit आपको टाइप किया, dot M S C type कर देना। ध्यान रखना जो मैंने टाइप किया वही आपको टाइप करना है, ऐसे जैसे मैंने टाइप किया वैसे ही। उसके बाद आपको ओके क्लिक कर देना है। शायद अभी काम नहीं कर रहा है, नो प्रॉब्लम। हम सर्च में यहाँ पे रजिस्ट्री एडिटर टाइप कर देंगे, जो सॉरी जैसे स्टार्ट मेनू पे हम रजिस्ट्री एडिटर टाइप कर देंगे तो R E G E D I T, तो रजिस्ट्री एडिटर की जो R E G E D I T M S C है इसको मैंने ओपन किया तो रजिस्ट्री एडिटर मेरे यहाँ पे खुल जाता है, ठीक है। अब जो मैंने ये पहले से सेटिंग खोल रखी है मैं आपको बता दे रहा हूँ कैसे कैसे मैं यहाँ पर गया था। तो एक्स वाई जेड जो भी डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ तो ये बहुत ही ऑथेंटिक है और आप इसे कर लेना और ये कहीं लिख लेना, क्योंकि बाई चांस आप चाहते हैं कि मुझे सेकंड में बंद कर दूं तो आपको वापस यहीं आना पड़ेगा और उस चीज़ को जो मैं बता करवाऊँगा उसको आपको रिस्टोर करना पड़ेगा। तो वहाँ पर या फिर मुझे वापस जो जो मेरी वीडियो है इसको देख देख लेना, उस हिसाब से कर लेना, ठीक है। तो जब आप रजिस्ट्री एडिटर खोलोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का डायलॉग हुआ, ठीक है। जब आप इस प्रकार का डायलॉग हुआ तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको सबसे पहले जो एच की करंट यूज़र वाला है आपको इसको खोल लेना है। जैसे आपको खोलोगे तो आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा सॉफ्टवेयर नाम का, जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसके नीचे, तो यहाँ सॉफ्टवेयर को खोल लेना। सॉफ्टवेयर अब इसमें बहुत सारे हैं, तो सॉफ्टवेयर के लिए आपको क्या करना है, किसी एक पर क्लिक कर लेना, यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट आपको दबाना है, तो एम आई दबाओगे तो माइक्रोसॉफ्ट यहाँ पर ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा। फिर उसको आपको ओपन कर लेना है, यानी कुल मिला के माइक्रोसॉफ्ट ही आपको ढूंढना है। माइक्रोसॉफ्ट ओपन करने के बाद इसके अंदर आपको Windows ढूंढना है, तो आप किसी भी उस पर क्लिक करना, हल्का सा डबल क्लिक नहीं करना है, तो किसी पर क्लिक करना, आपको Windows टाइप कर देना है कीबोर्ड पर डब्ल्यू I N D. जैसे आप करेंगे तो Windows पे ऑटोमेटिकली हमारा जो है कर्सर चला जाएगा। देन आपको फिर इसको ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है करंट वर्जन। तो फिर जैसे इस पर कराओगे तो ऑटोमेटिकली करंट वर्जन आपको देखने को मिल जाएगा। करंट वर्जन में यहाँ पर आपको एक और चीज़ है एक्सप्लोरर, तो आप इसको ऊपर नीचे सरका के जो है इसमें एक्सप्लोरर होता है वो उस पर चले आए, यहाँ पर एक्सप्लोरर है और इसमें एक और होगा दोस्तों एडवांस्ड, ठीक है, बस इतना आना है। तो ये जो चीज़ है आप देख लेना, कंप्यूटर में जाना है, उसके बाद एच सी करंट यूज़र में, फिर सॉफ्टवेयर में, फिर माइक्रोसॉफ्ट में, Windows में, करंट वर्जन, एक्सप्लोरर, एडवांस, ठीक है। देन अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पे मैंने एक चीज़ कर रखी है, वो देखिए यहाँ पर मैंने ये किया है, आ, इसमें देखो मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसमें मैंने सौ सेकंड वाली ऑटोमेटिकली कर रखी है, देखो ये रही सौ सेकंड इन सिस्टम क्लॉक, ठीक है। ये होगी नहीं आपके में, ये वाली सौ सेकंड्स इन सिस्टम क्लॉक ये आपके में होगी नहीं। तो ये कैसे आपको बनानी है, तो मैं इसको डिलीट कर दे रहा हूँ, ठीक है।
अब जैसी मिलेगी वो आपको ऐसी मिलेगी। एडवांस पे क्लिक करोगे तो आपको ऐसी मिलने वाली है। अब आपको क्या करना है, आपको राइट क्लिक करना है, न्यू करना है और यहाँ पर आपको D word thirty two bit value यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो ये न्यू वैल्यू वन लिख के आता है। अब आपको क्या करना है, शो वैल्यू सिस्टम जो आपको की होगी वो आपको यहाँ पे लिख देना है। तो ये ध्यान रखना न्यू वैल्यू हैश वाला है, इसको आपको मॉडिफाई करना है, सॉरी आप यहाँ पे बंद कर देना मॉडिफाई करके और ओके कर देना। देन आपको जो रीनेम जरूर कर देना, जब तक आप इसको रीनेम नहीं करोगे तब तक ये बिल्कुल काम करने वाली है नहीं। इसके लिए क्या करना है, आपको ShowSecondsInSystemClock लिख लेना है। पहले अक्षर जो भी अक्षर होता है उसका पहला अक्षर आपका बड़ा कैपिटल में लिखना है, बाकी सब नॉर्मल लिखना है। मैं आपको बता दे रहा हूँ कैसे, जैसा मैं एग्जैक्ट बता दे रहा हूँ मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, वैसा ही कॉपी करके पेस्ट कर सकते हो उसमें, या जैसा मैं बता रहा हूँ वैसे ही कर देना। तो सबसे पहले बड़ी बड़ी एस, फिर एस एच ओ डब्ल्यू, उसके बाद सेकेंड्स का S E C O N D S seconds, seconds के बाद आपको बड़ी आई, फिर एन, एन के बाद फिर system S by S T E M, system के बाद फिर clock एस वो sorry C L O C K, यानी ShowSecondsInSystemClock आपको एग्जैक्ट यही टाइप कर देना है। बस हो गया आपका काम। आप एक बार फिर एक चेक कर लेना मॉडिफाई करके आपका जो वैल्यू डाटा इसमें वन हो जाएगा, ठीक है। देन आपको यहाँ से बंद कर देना है और अब आपको अपना जो कंप्यूटर है उसको पावर दबा के या कैसे भी करके रीस्टार्ट कर देना। जैसे ही आप रीस्टार्ट करोगे आपका कंप्यूटर वो ऑटोमेटिकली आपका ई वाला टाइम यहाँ पे देखना शुरू हो जाएगा। तो ये चीज़ मैंने आपको बताई थी, आप अपने कंप्यूटर की जो टाइमिंग का जो एक्सपीरियंस है क्लॉक का वो इससे चेंज कर सकते हो, अपने कंप्यूटर को ब्यूटीफुल दूसरों से अलग हटके बना सकते हैं। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपके जो सुझाव हों किसी प्रकार का मेरे लिए चैनल के लिए वो भी कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर, Facebook पर, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। मिलता हूँ आपसे नई वीडियो में नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। नमस्कार, जय हिंद।